इस दीपावली रहे तैयार माँ लक्ष्मी और धनाध्यक्ष कुबेर आ रहे हैं आपके द्वार, लेकर सुख समृद्धि, कीर्ति, वैभव अपार। दीपावली एक ऐसा पर्व है जो अमावस्या की काली अंधेरी रात को भी प्रकाश पर्व में बदल देने की क्षमता रखती है। अब आप ही सोचिए कि ये पर्व क्या आपके जीवन के अभाव, अशांति, कलेश को नहीं मिटा सकती? जी हाँ, मिटा सकता है। यदि आपको भी आशीर्वाद मिल जाए, ईश्वर का मार्गदर्शन मिल जाए, गुरु का सहयोग मिल जाए, दिव्य शक्तियों का, प्रभावशाली मंत्रों का और विलक्षण सामग्रियों का, तो आप भी बदल सकते हैं अपना जीवन इस दीपावली पर पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ। साक्षात मां लक्ष्मी को आमंत्रित करें इस अमूल्य अक्षय लक्ष्मी कुबेर कलश के माध्यम से और प्राप्त करें समृद्धि, शांति, सुख, सफलता पूरे वर्ष भर। इस कलश में समावेश है 27 विलक्षण सामग्रियों का। इन एक एक सामग्री को मंत्र जाप, अनुष्ठान, प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है पंडित श्रीमाली जी के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा, ताकि आपको मिले अथाह धन, यश, कीर्ति, वैभव। तो देर किस बात की, एक क्षण भी व्यर्थ गवाए बिना आज ही अभी ऑर्डर करें दीपावली पैकेट का और इस बार रोक ही ले मां लक्ष्मी को चिरकाल तक के लिए।
नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali। आपका स्वागत अभिनंदन श्रीमाली राशिफल October 2019 में। आज हम बात कर रहे हैं इस एपिसोड में आपके राशिफल की October 2019 की, और इसी माह दीपावली भी है, इसी माह धनतेरस, रूप चतुर्दशी, भाईदूज अर्थात पंच पर्व का यही माह है। तो एक प्रकार से यह राशिफल दीपावली कैसी होगी इस बात पर भी आधारित है। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं आय और संपत्ति की, अर्थात गेन एंड एसेट की। तो इस माह के आरंभ में ही सूर्य, जो कि आपकी राशि का मालिक है, अपने से धन स्थान में विराजमान है और साथ ही साथ Singh rashi के लिए जो मुख्य ग्रह है, की प्लेनेट है, वो मंगल है और मंगल भी इस राशि कुंडली में सेकंड हाउस में विराजमान है। अर्थात दो मुख्य ग्रह आपकी कुंडली में धन स्थान में विराजमान है। आय का अधिपति जो है आपकी राशि कुंडली में बुध है और बुध इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड होकर के, सेकंड हाउस का लॉर्ड होकर के थर्ड हाउस में विराजमान है। इसलिए सब मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि सूर्य और बुध दोनों आसपास होने से, सूर्य और शुक्र आसपास होने से इस प्रकार से एक प्रकार अस्त ग्रह की स्थिति आपको देखने को मिलेगी।
लेकिन फिर भी क्योंकि इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड और सेकंड हाउस दोनों का लॉर्ड आपकी राशि कुंडली में बुध है, इसलिए गेन संतुष्टिप्रद नहीं मिल पाएगा, लेकिन गेन होगा जरूर। लेकिन गेन से ज़्यादा जो स्ट्रेंथ मिलेगी, जो संतुष्टि मिलेगी, वो मिलेगी धन और संपत्ति में, वो मिलेगी संचय में, वो मिलेगी कोई न कोई चीज़ अपने घर में बसाने के लिए करके, चाहे वो सुख सुविधाएं हो, चाहे वो कोई न कोई ऑर्नामेंट्स हो, चाहे जेम्स एंड ज्वेलरी हो, और चाहे वो इंटीरियर का काम हो, और चाहे कोई नया आप इलेक्ट्रॉनिक आइटम ले लें। लेकिन सब मिला करके ये जो माह है ये आपकी उस एसेट में, आपकी सुख सुविधाओं में वृद्धि जरूर करेगा, इन्हांस जरूर करेगा, इंप्रूवमेंट जरूर आएगा। गेन के बारे में जो लोग भी टेलीकॉम सेक्टर में हैं, जो लोग भी म्यूजिक इंडस्ट्रीज में हैं, जो मार्केटिंग के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में जॉब ही कर रहे हैं, तो भी उनको अच्छा प्रतिफल, अच्छा गेन, अच्छी सक्सेस देखने को मिलेगी। बुध का मतलब संचार माध्यम भी है, अतः जो संचार माध्यम के साथ में काम कर रहे हैं, चाहे वो मीडिया है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स है, और चाहे वो टेलीकॉम सेक्टर है, चाहे वो कोई फाइबर केबल ऑप्टिकल्स का काम करने वाले लोग हैं, जो भी, और जो लोग स्पेशली कागज़, कपड़ा, printing, textile, dyeing and painting से रिलेटेड काम करते हैं, उन लोगों को ये माह बहुत अच्छी सक्सेस देगा। जो बृहस्पति है, एक त्रिकोण का स्वामी है और साथ ही साथ उसकी स्थिति है वो केंद्र में है, इसलिए फाइनेंस वाले जो लोग, जो फाइनेंस फील्ड में हैं, जो कॉमर्स फील्ड में हैं, जो इकोनॉमिस्ट हैं, उन लोगों को भी ये माह बहुत अच्छा गेन देगा, बहुत अच्छी सक्सेस देगा और सक्सेस से ज़्यादा संतुष्टि मिलेगी, सेटिस्फेक्शन मिलेगा। अर्थात ये दीपावली का महीना आपके लिए बोनस का है, आपके लिए एक्स ग्रेशिया का है, और जो लोग भी बिजनेसमैन हैं उनके लिए भी अच्छा व्यापार मिलेगा, अच्छा गेन मिलेगा और आप संतुष्ट होंगे, हर्षित होंगे अपने इस माह के प्रयासों से। आइए अब बात करते हैं आपके परिवार की, भूमि भवन सुख की। सुख भाव फोर्थ हाउस है, राशि से फोर्थ हाउस या जन्म कुंडली में फोर्थ हाउस, उसका मतलब ही सुख है और सुख का मतलब दिल से है, सुख का मतलब आपके इमोशन से है। इसीलिए चंद्रमा को काम में लिया जाता है, इसीलिए राशि कुंडली की बात करते हैं। राशि का मतलब यह दिल और दिमाग को कंट्रोल करने वाला प्लेनेट। इसलिए जो कुछ भी है राशिफल है, ज़्यादातर राशिफल या तो राशि कुंडली से लिए जाते हैं और या फिर सन साइन से देखे जाते हैं। सन साइन का काम वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजर्स, वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर ज़्यादा प्रचलित है, लेकिन जो कि वैदिक साइंस है, इंडियन एस्ट्रोलॉजी है, वो बहुत ही ज़्यादा डीप है, मैग्नीफाई ग्लास की जगह है। एक महीने पे एक ही स्थिति का आकलन करें या सिर्फ और सिर्फ 54 आवर्स के ऊपर हम अपने आप को स्ट्रेंथ कर दें और 54 आवर्स के अंदर जो चंद्रमा है उसके भी 9 भाग कर लें, इतनी ज़्यादा डीप कैलकुलेशन इंडियन एस्ट्रोलॉजी में होती है, वैदिक साइंस में होती है। इसलिए मून साइन का काम, या जिसको चंद्र राशि बोलते हैं, चंद्र राशि से भविष्यवाणी ज़्यादा सटीक निकलती है, ज़्यादा सही होती है, ज़्यादा अप्रोप्रिएट होती है।
तो सुख भाव की जहां तक स्थिति है, बृहस्पति हमें विराजमान है, बृहस्पति ज्ञान देने का काम करता है। बृहस्पति का अर्थ यही है दूसरों को प्रेरणा देना, दूसरों को राह दिखाना, मार्ग प्रशस्त करना। और बृहस्पति फाइनेंशियल लॉर्ड भी है। बृहस्पति गृह सुख, संतान सुख, मेंटल स्ट्रेंथ और फाइनेंस, इन सब चीज़ों को कंट्रोल करता है। और स्पेशली बृहस्पति लीवर को कंट्रोल करता है। लेकिन यहाँ पर बात कर रहे हैं हम पारिवारिक सुख की, तो ये जो समय है आपको अच्छा पारिवारिक सुख भी मिलेगा, आपको अपने बड़ों से प्रेरणा भी मिलेगी, सीख भी मिलेगी और बहुत स्नेह और आशीर्वाद भी मिलेगा। और आप भी अपने परिवार के साथ में वही स्नेह, वही अपनत्व बांटते नजर आएंगे। छोटे भाई बहनों का सुख भी आपको यहाँ पर अच्छा मिलेगा, अर्थात उनसे आपकी पटरी अच्छी बैठ जाएगी, आप उनका सपोर्ट भी करेंगे और वो भी आपको सपोर्ट करेंगे। मंगल 24 सितंबर से लगा करके 10 नवंबर 2019 तक राशि से अर्थात अपने फोर्थ हाउस से इलेवेंथ हाउस में ही रहेगा। सबसे ज़्यादा अच्छी पोजीशन और गेन स्थिति में रहेगा, अर्थात इलेवेंथ का मतलब ही गेन है। तो फोर्थ हाउस का मतलब भूमि भवन सुख भी है और मंगल उस भाव का कारक भी है और मंगल भूमि भवन सुख का कारक भी है। ऐसी स्थिति में ये जो समय है वाहन के लिए भी अच्छा है, कोई प्रॉपर्टी का गेन इस समय हो जाए तो बड़ी बात नहीं, चाहे वसीयत के रूप में हो और चाहे फादर से आपको मिल जाए, क्योंकि ये समय ऐसा ही है। तो जो इस माह के अंदर October 2019 में स्थिति है पारिवारिक सुख की, वो अच्छी स्थिति है। आप इस समय का, इस अक्टूबर माह का एंजॉय करेंगे, यह बात पक्की है। आइए अब बात करते हैं शिक्षा और संतान के बारे में। शिक्षा का भाव फिफ्थ हाउस है, संतान सुख का भाव भी फिफ्थ हाउस है और संतान से संतान सुख के बारे में अगर बात की जाए तो वो नाइन्थ हाउस है, अर्थात फिफ्थ से वापस फिफ्थ वो नाइन्थ हाउस होता है। तो यहाँ पर संतान की अगर बात करेंगे तो संतान का अधिपति बृहस्पति है, एक त्रिकोण का अधिपति केंद्र स्थान में है, इसको स्थिति को अच्छा बोला जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पर आप, आप देखेंगे एक बृहस्पति के साथ बृहस्पति के घर में आता है फिफ्थ हाउस में शनि और केतु दोनों विराजमान है। ठीक, शनि तो राशि से पंचम स्थान में बैठ करके फाइनेंशियली असंतुष्टि देता है, अर्थात रिसोर्सेज ऑफ इनकम है या आमदनी है या फाइनेंशियल वरीज है वो देने का काम करता है। लेकिन केतु शिक्षा में अड़चने देने का काम करता है। ठीक है, केतु के बारे में प्रसिद्ध है कि केतु जिस भाव में बैठ जाए उस भाव का फल पूरा नहीं लेने देता है, अर्थात उसकी वासना हमेशा अधूरी रहती है। आपकी कुंडली में देख लीजिए, जहां भी, भी जहां पर भी केतु होगा उस भाव का फल आपको सुखी नहीं कर पाएगा, अर्थात आपको पूरा नहीं मिल पाएगा। मान लीजिए फिफ्थ हाउस में केतु है तो फिफ्थ हाउस में केतु, जिसकी भी जन्म कुंडली में फिफ्थ हाउस में केतु है वो आप देख लीजिए शिक्षा अधूरी रहेगी या शिक्षा उसके जीवन में काम नहीं आएगी, और या फिर वो जो शिक्षा ले पाया है उसको मलाल रहेगा कि मैं और ज़्यादा अच्छा कर सकता था और ज़्यादा शिक्षा ग्रहण कर सकता था।
संतान सुख की है जी अगर हम बात करें तो यह समय कंसीमेंट का नहीं है, आप ध्यान रखिएगा। और जो ऑलरेडी महिलाएं गर्भ धारण की हुई हैं, Singh rashi की महिलाएं स्पेशली, वो ध्यान रखें कि कुंडली में फिफ्थ हाउस में केतु है, केतु अधूरेपन के लिए विख्यात है, इसलिए अपने घर पर बहुत ज़्यादा केयर करें। जो भी डॉक्टर ने आपको आराम करने की सलाह दी है, जो भी दवाइयाँ दी है, जो भी आपको केयर बताई है, वो हंड्रेड परसेंट करने का प्रयास करें। एजुकेशन में स्पेशली जो कॉमर्स के स्टूडेंट है, इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट है, जो जो मास्टर डिग्री ले रहे हैं फाइनेंस में या कोई कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की पढ़ाई कर रहे हैं, उन लोगों के लिए समय अच्छा है। लेकिन जो साइंस के विद्यार्थी हैं उन लोगों को बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना चाहिए, अन्यथा आपके मार्ग में रुकावटें हैं। आप कोई भी जो एग्ज़ाम देने वाले, कंपटीशन का एग्ज़ाम देने वाले हैं, उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करें, तब जा कर के नॉर्मल रिजल्ट आएंगे। अर्थात यह जो आपको राशिफल है, यह राशिफल आपको प्रेरणा दे रहा है कि आपने सीरियस होकर के, बहुत ज़्यादा मेहनती होकर के ही अपना रिजल्ट पा सकते हैं, अचीव कर सकते हैं। लेकिन निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब आप प्रयास करेंगे तो सफलता जरूर आपको मिलेगी। आइए अब बात करते हैं स्वास्थ्य और शत्रुओं की। अर्थात राशि से सिक्स्थ हाउस जो भी है वो आपके स्वास्थ्य के लिए और शत्रुओं के लिए। शत्रु का मतलब है क्लेश, वाद विवाद, रोग, कर्ज, कोई भी क्लेश हो जाए, यह सब कुछ स्थिति हमारे लिए शत्रुओं जैसी ही है। और जब भी कोई आप पर विपदा आएगी वो आपके स्वास्थ्य पर जरूर असर करती है। इसीलिए एक भाव को संज्ञा दी गई है स्वास्थ्य की भी और शत्रुओं की भी। तो स्वास्थ्य का मालिक, शत्रु घर का मालिक शनि है, जो कि अपने से द्वादश भाव में है। ऐसी स्थिति में स्वास्थ्य आपका मिश्रित रिजल्ट देगा, कभी अच्छा और कभी नरम गरम, ऐसी स्थिति रहेगी। इसलिए आपने स्वास्थ्य पर ज़्यादा ध्यान देना है या जो भी आपकी हैबिट्स है उसको कंट्रोल करना है। बहुत ज़्यादा मेहनत यदि आप कर रहे हैं इस दीपावली के माह में, October 2019 के माह में अपने टारगेट अचीव करने के लिए, लेकिन जो टारगेट है वो तो ज़िंदगी भर अचीव होते रहेंगे। स्वास्थ्य एक बार ख़राब हो गया तो आप कैसे काम कर पाएंगे, आप कोई चीज़ हासिल कैसे कर पाएंगे। इसलिए सबसे पहले स्वस्थ शरीर जरूरी है। सबसे पहला सुख निरोगी काया है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। हमारे ऋषि महर्षियों ने, हमारे पुराणों में, हमारे शास्त्रों में सबसे पहला सुख ही स्वास्थ्य को माना गया है, अर्थात काया को माना गया है। शरीर साथ देगा तो आप सब कुछ अचीव कर सकते हैं। अब बात करते हैं शत्रुओं की। तो यहाँ पर शत्रु आपको घेरने का, आपको परेशान करने का, आप पर हावी होने का प्रयास जरूर करेंगे, लेकिन वो सफल नहीं हो पाएंगे, सक्सेस नहीं हो पाएंगे, ये जरूर ध्यान रखिएगा। जो लोग वृद्ध हैं, जो लोग अच्छी एज में हैं, अच्छी एज का मतलब यहाँ एवरेज एज है सिक्सटी प्लस, सिक्सटी फाइव प्लस, उन लोगों को हेल्थ में ज़्यादा केयर करना पड़ेगा, क्योंकि सिक्स्थ हाउस का स्वामी शनि है और शनि दीर्घजीवी है, शनि सबसे धीरे चलने वाला है और शनि को वृद्ध वृद्ध कहा जाए, शनि को कृश का कहा जाता है। तो जो लोग वृद्ध हैं उन पर शनि का असर ज़्यादा देखने को मिलेगा। आइए अब बात करते हैं आपके दाम्पत्य सुख की, अब प्रेम प्रसंग की, कोई रिलेशनशिप की, फ्रेंडशिप की, और जो होने वाले व्यक्ति दाम्पत्य सुख में बनने वाले हैं, अर्थात होने वाले विवाहित जोड़ों के बारे में।
एक छोटी सी कंप्लेंट है, ठीक है, कुछ स्त्रियों ने कहा है कि आप घरेलू महिलाओं के बारे में अर्थात हाउसवाइफ के बारे में कभी कुछ नहीं बोलते हैं। तो अब आज से मैं स्टार्ट कर रहा हूं कि हाउसवाइफ को किस सेक्टर से परेशानी होंगी, अर्थात सास से परेशानी होगी, ससुर से परेशानी होगी, देवर से परेशानी होगी, या कौन से सेक्टर से उनको परेशानी होगी, उस माह में कहाँ तक ध्यान रखना है। तो कम से कम आपको ये पता चल जाएगा तो आप सावधान होकर के उस मामले को अच्छे ढंग से हैंडल कर सकती हैं। जब घर आपने संभाला है तो आप बहुत अच्छी मैनेजमेंट तो कर ही रही हैं, लेकिन किस किस सेक्टर को ज़्यादा अच्छे ढंग से मैनेज करना है वो मैं आपको ज़रूर बताने का प्रयास करूंगा। तो यहाँ पर सेवन्थ हाउस का लॉर्ड भी शनि है, लेकिन सेवन्थ हाउस की जब बात करेंगे तो उसका लॉर्ड इस राशि कुंडली में फिफ्थ हाउस में अर्थात केंद्र का अधिपति त्रिकोण में है। ऐसी स्थिति में और शनि की तीसरी दृष्टि हमेशा मैं कहता आया हूं कि वो अच्छी है, वो शुभ है, इसलिए यह जो माँ है वो दाम्पत्य सुख के मामले में अच्छा माना जाएगा। और साथ ही साथ आपका जीवन साथी भी आपको काफ़ी सपोर्ट करेंगे और 17 अक्टूबर के बाद में और ज़्यादा बेटर टाइम पीरियड आपको देखने को मिलेगा। अर्थात यह जो माँ है वो आपकी आकांक्षाओं पर खरा उतरेगा। जो आप चाहती हैं, जैसा आप चाहती हैं वैसा ये महीना आपके हिसाब से चलने वाला है। ठीक, चाहे पारिवारिक मामलों में बोल दीजिए, चाहे आपने कुछ खरीदारी करनी है, कुछ शॉपिंग करनी है, या आपने इच्छा जताई है अपने, ठीक, अपने पति से, अपने जीवन साथी से कि मैं ये चाहता हूँ या मैं चाहती हूँ इस माह में, वो आकांक्षा, वो इच्छा आपकी पूरी हो सकती है। आपने थोड़ा सा धैर्य से और सही ढंग से, सही शब्दों के साथ में अपने जीवन साथी को, अपने पति को, अपनी पत्नी को वो बात बतानी है। जो भी प्रेमी जोड़े अट्रैक्शन में है, प्रेम प्रसंग में है, एक दूसरे को चाहते हैं, उन लोगों के लिए भी यह दीपावली का माह अच्छा है। अच्छा सा गिफ्ट खरीदिए, ठीक है। जो घर वाले हैं अर्थात जो होने वाले जीवन साथी, उसके घर वालों के ठीक दीपावली से पहले जाकर के मिलिए, अच्छा सा गिफ्ट उनको दीजिए, अच्छे ढंग से बात कीजिए। हो सकता है यह दीपावली आपके लिए बहुत अच्छी हो और आपके होने वाले जीवन की नींव यहीं से लग जाए। अतः नींव का पत्थर रखने का ये सबसे ज़्यादा सही समय, अप्रोप्रिएट समय है। आइए अब बात करते हैं कैरियर और आपके पिता के सुख की। Singh rashi की कुंडली में जो टेंथ हाउस है कैरियर का, अर्थात कार्य और व्यवसाय का स्वामी शुक्र है, जो कि स्व राशि में चल रहे हैं। और शुक्र 3 अक्टूबर 2019 तक कन्या राशि में, उसके बाद में 3 अक्टूबर से 28 अक्टूबर 2019 तक वो तुला राशि में ही रहेंगे। अर्थात अक्टूबर में लगभग 28 तारीख तक, 28 अक्टूबर दीपावली के अगले दिन तक शुक्र यहीं पर रहेंगे। इसलिए मैं ये आप बात आपको स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूं कि जो भी कार्य व्यवसाय में लोग हैं, चाहे वो अपना खुद का काम कर रहे हैं, बिजनेस चला रहे हैं, फैक्ट्री चला रहे हैं या कोई नौकरी कर रहा है, तब भी ये टाइम पीरियड उसको सपोर्ट कर रहा है और सपोर्ट करता रहेगा 28 तारीख तक।
स्पेशली जो लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम कर रहे हैं, जो लोग जेम्स एंड ज्वेलरी में हैं, जो लोग एंटिक, हैंडीक्राफ्ट, मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक्स और साथ ही साथ फैशन कॉस्मेटिक्स से, या जो लोग एक्टिंग क्षेत्र में, उन लोगों की ये दीपावली वास्तव में माइलस्टोन होने वाली है, अर्थात मील का पत्थर होने वाली है। उनको याद रहेगा ये दीपावली। और इसीलिए दीपावली पर बहुत सारी पिक्चरें रिलीज होती है, बहुत सारी मूवीज रिलीज होती है, क्योंकि ये फेस्टिवल का टाइम होता है। लोग एक्सपेंस अर्थात एक्सपेंसिव मेंटेलिटी के साथ में आगे जाते हैं, उनको खर्च करना ही करना है। ये सब कुछ का फ़ायदा उठाने के लिए अर्थात एक प्रकार से छुट्टियां भी होती है, एक प्रकार से लोग घर से बाहर भी निकलना चाहते हैं, एंजॉय भी करना चाहते हैं, इन सब का फ़ायदा उठाया जाए। इसीलिए सबसे ज़्यादा मूवीज़ दीपावली के आसपास रिलीज होती है, तो उसका फ़ायदा उन लोगों को मिलेगा। जो भी व्यक्ति एड एजेंसी में काम कर रहे हैं, जो भी लोग नौकरी कर रहे हैं फिल्म लाइन में, मीडिया हाउस में, उन लोगों को भी ये टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा सूटेबल है, बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगा। आपको ये दीपावली यादगार रहेगी। आप जो चाहते हैं इस दीपावली पर, चाहे वो इंक्रीमेंट, चाहे वो प्रमोशन, चाहे वो एक्सग्रेशिया, चाहे वो बोनस, वो आपको संतुष्ट कर पाएगा और आप खुश हो जाएंगे इस दीपावली के अवसर पर, इस दीपावली के मौके पर। एक बात और मैं इसमें जोड़ देना चाहता हूँ कि जो टेंथ हाउस है वो पिता के सुख का भी है। तो टेंथ हाउस का कारक सूर्य है, वो सूर्य 17 अक्टूबर को चेंज होकर के आपकी राशि से थर्ड हाउस में आ जाएगा। चाहे वो नीच राशि का बन जाएगा, उसके बावजूद भी राशि से थर्ड आया हुआ सूर्य आपको सपोर्ट करेगा। और जब तक 17 अक्टूबर 2019 तक सूर्य सेकेंड हाउस में है, आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन स्थान में बैठा हुआ है, वहां तक यदि आप अपने पिता से कोई वैचारिक मतभेद निपटाना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, तो सबसे सही समय है, आपको अप्रोच करनी चाहिए। जो आप चाहते हैं उसके आसपास आपको मिलने वाला है, अर्थात वो देने को रेडी है, आपको झोली फैला करके जाना पड़ेगा। अपना मूड थोड़ा ठीक रखिए, आखिर पिता पिता ही है। कोई भी बच्चा कितना भी विद्वान हो जाए, कितना भी बड़ा हो जाए, फिर भी वो पिता से बड़ा नहीं हो सकता है। चाहे वो एक ऑर्डिनरी पिता है, गांव में रहने वाले सिंपल से किसान है, फिर भी वो आपके पिता हैं, फिर भी वो आपके बड़े हैं, आपके मार्गदर्शक हैं, आपको पालनहार है, अर्थात विष्णु भगवान का जो रूप है आपके जीवन में, वो आपके पिताजी हैं। तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है, उनका सपोर्ट पाने का, उनसे आशीर्वाद पाने का, कुछ न कुछ ग्रहण करने का, अर्थात आपकी झोली बढ़ने वाली है, ये पक्का है। और ये मैं आपको वादा कर सकता हूँ कि यदि आप ठंडे दिमाग से उन तक पहुँचेंगे तो आपका काम जरूर होगा। आइए अब बात करते हैं यात्राओं की, ट्रैवलिंग्स की। तो ये जो माह है, इस, इस माह में एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस, अर्थात फॉरेन कंट्रीज में जाने के लिए, फॉरेन की यात्राओं के लिए सिक्स हाउस, एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस सबसे ज़्यादा योगदान करते हैं, सबसे ज़्यादा फल देते हैं। और इसी भाव से या विदेश यात्राओं का ये भाव देखा जाता है। तो जिन लोगों को वीज़ा की तकलीफ है वो लोग इस माह यदि ट्राई करते हैं तो उनको वीज़ा मिल जाएगा, क्योंकि बृहस्पति 11 अगस्त 2019 से मार्गी हो चुके हैं और 5 नवंबर 2019 को अपनी जो मूल त्रिकोण राशि है वहाँ चले जाएंगे तब तो बृहस्पति सबसे शानदार रिजल्ट देंगे। लेकिन ये समय जो है वो वीज़ा अप्लाई करने के लिए, विदेश यात्राओं के लिए बहुत ज़्यादा बेटर है। जो लोग भी विदेश यात्रा करना चाहते हैं, विदेश से काम उनका पड़ता है, एमएनसीज में काम करते हैं या कोई बिजनेस ट्रिप के लिए अब्रॉड जाना चाहते हैं, लंबी दूरी पर यात्रा करना चाहते हैं, यह टाइम पीरियड उनको सपोर्ट करता है। और स्पेशली जो लोग फाइनेंस अरेंजमेंट के लिए, पैसा वसूली के लिए जाना है, तब भी ये समय आपको सपोर्ट करता है। अर्थात जो आपका पैसा है, ठीक, यदि आप किसी से मांग रहे हैं, आपका बकाया निकल रहा है, तो आप इस समय अच्छा सा मुहूर्त देख करके यात्रा कीजिए। मुहूर्त बहुत काम की चीज़ है। अर्थात पंचांग में जब आप देखेंगे तो मुहूर्त दिया हुआ है कौन सी दिशा में किस तारीख को या किस वार को जाना चाहिए और कौन से चंद्रमा में जाना चाहिए। यदि आप ये अप्रोच कर लेते हैं तो व्यक्ति सफल होकर के ही लौटता है। मुहूर्त बहुत बड़ा काम करता है, बहुत सक्सेसफुल रहता है। आइए अब बात करते हैं आपकी राशि के उपायों की। जो Singh rashi के जातक हैं उनको सूर्य की पूजा उपासना से शांति मिलती है। सूर्य की पूजा उपासना से आपकी राशि से संबंधित जो भी नेगेटिविटी है, जो भी प्रतिकूलता है, जो भी नेगेटिव स्थिति इस October 2019 में, उससे राहत के लिए आप सूर्य की पूजा उपासना कर सकते हैं। बहुत छोटा सा मंत्र है, ओम घृणी सूर्याय नमः। इस मंत्र का जाप कर सकते हैं जब भी आपके पास में समय हो, अर्थात जब भी समय हो, यथाशक्ति यथा समय ये मंत्र जाप आप कर सकते हैं। कोई काम करते हुए भी आप मंत्र जाप कर सकते हैं, उसको भक्ति बोला जाता है। नित्य सूर्य को अर्घ्य देना है, अर्थात सूर्य को अर्घ्य कैसे देते हैं ये मैंने आपको कई बार बतलाया हुआ है। सूर्य यंत्र की अपने घर में स्थापना कर सकते हैं या सूर्य का चिन्ह बना करके आप अपने पूजा स्थान में टांग सकते हैं, या पूर्व की दीवार पर जहाँ भी आपकी लॉबी है उसके पूर्व की दीवार पर आप लगाएंगे तब भी उस सूर्य की स्ट्रेंथ आपको महसूस होगी। अतः सूर्य के दोष शमन के लिए ये भी किया जा सकता है। हर रविवार को गेहूं, गुड़ या तांबे का दान करें। सूर्य को अर्घ देना है ये मैंने आपको बता दिया है। हर रविवार को दान देना है ये आपने समझ लिया है। अब इसके साथ में कौन सा रत्न धारण कर सकते हैं, तो सूर्य के लिए आप माणिक्य रत्न धारण कर सकते हैं। और माणिक्य रत्न यदि आपको बहुत कॉस्टली लगता है, आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, ऐसी स्थिति में लालड़ी एक रत्न है, उपरत्न है, आप उसको धारण कर सकते हैं। सोने में या चांदी में किसी में भी धारण करेंगे उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि रत्न काम करेगा, सोना या चांदी काम नहीं करेंगे। सूर्य से संबंधित जो कवच है अर्थात द्वादश आदित्य कवच, वो आप धारण कर सकते हैं। एक वर्ष में बारह संक्रांतियां होती है, अर्थात जब भी सूर्य चेंज होता है एक और संक्रांति में चला जाता है, उसका फल अलग माना जाता है। इसीलिए हमारे शास्त्रों में सूर्य के लिए द्वादश प्रकार अर्थात बारह प्रकार के सूर्य संक्रांतियों का फल कहा गया है। और द्वादश आदित्य कवच अर्थात जो एक वर्ष में हर बार जो सूर्य चेंज होगा उससे आपको क्या नुकसान होने वाला है, उससे कैसे आप शमन कर सकते हैं, कैसे राहत प्राप्त कर सकते हैं, इसके लिए सूर्य से संबंधित कवच अर्थात द्वादश आदित्य कवच वो आप धारण कर सकते हैं।
यह कवच के लिए आपको संपर्क करना पड़ेगा, अपनी पूरी डिटेल देनी पड़ेगी, तब वो कवच आपके लिए और सिर्फ आपके लिए बनेगा और उसका फ़ायदा भी आपको ही होगा। अब बात करते हैं विशेष उपाय की। ईश्वर की कृपा से ही व्यक्ति को संतान मिलती है, वरना संतान के लिए लोग आईवीएफ तक कराते हैं, ठीक है, डॉक्टरों के चक्कर काटते हैं, कितनी ही मन्नत मांगते हैं, कितने ही उपाय करते हैं, उसके बावजूद भी ईश्वर की कृपा हुए बिना, पितरों की कृपा हुए बिना, कुल देवता की कृपा हुए बिना संतान नसीब नहीं होती है। जिनको संतान नसीब है, अर्थात जिनके पास में संतान है, लेकिन वो ग्रह दोषों के कारण संतान का स्वभाव बिगड़ गया है, अर्थात उसकी जो मित्रता है, उसकी संगति है, इतनी बिगड़ चुकी है कि उसने माता पिता का जीना दुश्वार कर दिया है। वो इतना उदंडी हो गया है, इतना शरारती हो गया है कि किसी के कहने में नहीं आ रहा है। स्कूल जाना है तो उसकी इच्छा होगी तो स्कूल जाएगा, होमवर्क करना इच्छा होगी तो होमवर्क करेगा, नहीं तो या तो सात दिन पड़ा रहेगा या सात दिन खेलता रहेगा। तो यदि उसकी कुंडली है तो, तो उसके बारे में जानकारी की जा सकती है कि किस कारण से वो व्यक्ति ऐसा कर रहा है। लेकिन जो सामान्य दंपति है, जो सामान्य माता पिता है, वो क्या कर सकते हैं? तो एक छोटा सा उपाय आप अपना करके देख लें। यदि संतान के कारण आपका घर परिवार का सम्मान दाव पर लग गया है तो आपने ये छोटा सा उपाय करना है। लाल गुलाब के पुष्प, जो सामान इकट्ठा करना है, लाल गुलाब के पुष्प, थोड़ा सा सिंदूर, थोड़ा काला साबुत आता उड़द जिसको बोलते हैं ना, थोड़े साबुत काले उड़द, उड़द की दाल का कच्चा पापड़, थोड़ा सा गुड़, सरसों के तेल का दीपक, ढाई इंच लंबी दो कीलें और एक पात्र में शुद्ध जल। अर्थात आपने कोई भी पात्र, ग्लास हो, लोटा हो, कोई भी हो, उसमें आपने पानी भरना है और उस पानी में थोड़ा से काले तिल डाल देने हैं। एक थाली लेनी है, उसमें जो ठीक जो कच्चा पापड़ है वो आपने पूरा रख देना है पहले, फिर उस पापड़ पर सभी वस्तुओं को रख देना है। अब उस पापड़ को किसी भी प्रकार से फोल्ड करना है, अर्थात या तो रोल की तरह कर सकते हैं, ठीक, या फिर स्क्वायर करके कैसे भी करके पूड़ी की बांधते हैं, वैसे आप उस पापड़ को कर सकते हैं। अतः जो सामान उसमें डाला है वो सामान बाहर नहीं निकल पाए, ये कोशिश आपने करनी है। अब इस पापड़ को किसी भी धागे से बांध लें। शाम के समय ठीक यह बंधा हुआ सारा सामान किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे आपने छोड़ना है। जो लोटे या जो पात्र में आप जल लेकर के गए वो जो जल है वो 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 पीपल की जड़ पर चढ़ा देना है और भी बिना पीछे मुड़े अर्थात बिना पीछे देखे वापस घर आ जाना है।
ऐसा आपने सात शनिवार तक ये प्रयोग करना है। अर्थात एक शनिवार किया, फिर दूसरा शनिवार किया, तीसरा शनिवार किया, जो भी कोई ये उपाय करे, चाहे माता कर सकती है चाहे पिता कर सकता है, जो भी उस व्यक्ति का परिजन है यह वो उपाय कर सकता है। ठीक, यदि औरत उपाय कर रही है, अर्थात अर्थात उस संतान की माता ये उपाय कर रही है, पीरियड का समय आएगा तब भी आप ये उपाय कर सकते हैं। अर्थात सामान आप ले जा करके छोड़ सकते हैं, पानी कोई और चढ़ा देगा, ये आप कर सकते हैं। लेकिन सात शनिवार नियमित ये करना है। उससे आपको पता चलेगा कि यदि कोई ग्रह से संबंधित या ऊपरी बाधा से संबंधित कोई स्थिति उस बच्चे के ऊपर है, उससे राहत जरूर मिलेगी। एक बार ये उपाय अवश्य करके देखिएगा, शायद आपको बहुत बड़ी राहत मिल जाए। अर्थात आपका जो दुश्वारी है वो आपकी बदल सकती है, बच्चे में वापस अच्छे संस्कार आ सकते हैं, वो शांत बच्चा बन सकता है। तो ये था October 2019 का श्रीमाली राशिफल। अक्टूबर माह में दीपावली है। आने वाले समय में आप दीपावली से संबंधित जो भी प्रयोग, जो भी आपकी राशि से संबंधित, चाहे वो कर्ज मुक्ति हो, चाहे वो दाम्पत्य सुख हो, संतान सुख हो, आमदनी में वृद्धि हो, धन संपत्ति हो, आपकी राशि से जितने भी प्रकार के उपाय होंगे, जितने भी प्रकार की साधनाएं होंगी, वह सब कुछ आपको देखने को मिलेगी। तो थोड़ा सा इंतजार आपको करना पड़ेगा। एक और इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूँ कि लगभग 22 साल से मैं एक मासिक पत्रिका निकाल रहा हूँ, विश्वतंत्र ज्योतिष। वो अब ऑनलाइन हो चुकी है, इसलिए आप अपने मोबाइल पे, अपने कंप्यूटर पे कोई भी साधन से सिर्फ और सिर्फ W W W dot Kamal Shrimali dot com, सिर्फ मेरा नाम लिखना है और डॉट कॉम लगाना है। आप मेरी वेबसाइट पर पहुंच करके जो पब्लिकेशन सेक्शन है उसमें मैगजीन है, मैगजीन में अक्टूबर माह की मैगजीन पढ़ सकते हैं, उससे पहले की मैगजीन पढ़ सकते हैं। जब भी मैगजीन आएगी मार्केट में उससे पहले डाउनलोड हो जाएगी, तो आप अपने घर बैठे एकदम फ्री होकर के जब आपके पास में समय हो तब आप मैगजीन पढ़ सकते हैं। तो जो आप प्रोग्राम देख रहे हैं उससे हज़ार गुना आपको जानकारी घर बैठे आपके हाथों में होगी, चाहे वो दीपावली से संबंधित राशिफल हो, दीपावली से संबंधित पूजा हो, दीपावली से संबंधित जो भी जानकारियाँ हैं वो सब कुछ उस मैगजीन में, और हर आर्टिकल वहाँ पे आपको देखे देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि मैंने कुछ आर्टिकल ही डाले हैं, पूरी मैगजीन अर्थात 160 पृष्ठ की मैगजीन है, वो पूरी की पूरी आपको डाउनलोड कर सकते हैं, वो आप पढ़ सकते हैं चैप्टर वाइज, यह सब कुछ आपको हमारी वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ एक और बात कि हर दीपावली पर हम हम सब कुछ चुनिंदा लोगों के लिए, कुछ कुछ चुनिंदा भाग्यशाली लोगों के लिए एक कलश का निर्माण करते हैं, दीपावली पूजन कलश, अष्टलक्ष्मी नवनिधिपति कुबेर कलश और इस बार अक्षय लक्ष्मी कुबेर कलश। वो आप मंगवा करके पूजन कर सकते हैं। आप किस प्रकार पूजन करें, आप किस प्रकार स्थापित करें, वह सब कुछ विधि विधान उसके साथ में ही है। और उसके साथ में जो भी वस्तुएं आएंगी उन सब का एक एक अलग अलग प्रयोग भी कर सकते हैं और आप घर बैठे उसको मंगवा सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ संपर्क साधने की जरूरत है, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है।
हमारा ये कार्यक्रम, हमारा ये एपिसोड कैसा लगा, हमारा प्रयास आपको कितना पसंद आया, यह जो जो राशिफल है, यदि आपको इसकी सत्यता परखनी है कि वास्तव में ये राशिफल कितने काम का है, तो आपको पिछले तीन महीनों का राशिफल एक बार फिर देख लेना चाहिए। जुलाई, अगस्त और सितंबर के राशिफल आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। आप उनको वापस रिपीट से देखिए, रिकॉल करिए, तो आपको देखने को मिल जाएगा कि किस प्रकार ये राशिफल आपकी लाइफ में होने वाली चीज़ों को पहले ही बतला देते हैं। मैं दिल से चाहता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने बच्चों का और अपने घर के बुजुर्गों का, साथ ही साथ अपने जीवन साथी का, अपनी पत्नी का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, शुभकामनाएं, ईश्वर आपकी रक्षा करे।
जीवन में समृद्ध होना, सफल होना मात्र सपना नहीं है, यह उपहार है आपके मेहनत का, संघर्ष का। लेकिन कभी-कभी यह ख्याल आना भी स्वाभाविक है कि मुझे वो सब नहीं मिला जिसका मैं हकदार हूँ। पेट तो आपका बचपन में भी भरता था जब आप कुछ काम नहीं करते थे। जीवन में अचानक आई रुकावटें, बाधाएं, परेशानियां हमारे संतुलन को बिगाड़ देती है। जीवन नीरस, अभावग्रस्त, दीन लगने लगता है। निर्णय शक्ति क्षीण लगने लगती है। जब सभी कहते हैं कि हम भी परमात्मा के अंश हैं, ईश्वर की संतान हैं, तो ये अभाव क्यों? यदि आप भी ईश्वर के संतान हैं तो याचना नहीं, अधिकार है आपका समृद्धिशाली होना। हमारे शास्त्र, वेद पुराण भरे पड़े हैं इस खजाने तक आपको पहुंचाने के लिए। कहा जाता है दीपावली पर्व चातुर्मास में आने वाला पर्व है और भगवान विष्णु जो लक्ष्मी को नियंत्रित करते हैं वे निंद्रा में रहते हैं। इसलिए चतुरा लक्ष्मी को बुद्धि विवेक से कोई वश में कर सकता है तो वे हैं प्रथम पूजन विनायक। इसीलिए दीपावली पर लक्ष्मी विनायक की पूजा करने की परंपरा है। दीपावली पर्व एक ऐसा प्रकाश पर्व है जो थोड़े से प्रयास, विश्वास व श्रद्धा के साथ मां लक्ष्मी को आमंत्रित करता है हमें समृद्धिशाली बनाने के लिए। इस लक्ष्मी विनायक कलश में संकलित की गई है 21 प्रकार की विलक्षण सामग्रियों को मंत्र जाप अनुष्ठान प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है पंडित श्रीमाली जी के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा। इस कलश के निर्माण करने का उद्देश्य यही है कि आपको धन और बुद्धि दोनों की प्राप्ति हो और पूर्ण हो आपकी समस्त मनोकामनाएं, रिद्धि सिद्धि शुभ लाभ सहित अक्षय लक्ष्मी का भंडार।